तो हेलो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी Angel One में अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो और आप लोग चाहते हो जो 500 का कैशबैक है वो आपको इंस्टेंट आपके आईडी में मिल जाए, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से सबसे पहले डाउनलोड कर लीजिए। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं किस तरीके से आप लोग Angel One में अपना अकाउंट बना सकते हो, वेरीफाई कर सकते हो और कैसे आप लोग इंस्टेंट सारा अप्रूवल ले सकते हो और अपना अकाउंट यहाँ कंप्लीट वेरीफाई कर सकते हो। तो सबसे पहले तो इसके लिए आपको आ जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आने के बाद अब आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है Angel One. Angel One आप लोग जैसे ही सर्च करोगे यहाँ पे देख रहे हो इंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आप लोगों को Angel One एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। आप लोग बोनस चाहते हो तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोगों को कर लेना है डाउनलोड। अब आप लोग देख रहे हो यहाँ से इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही इंस्टॉल होता है हम लोग इसको यहाँ से कुछ इस तरीके से ये ऑटोमेटिक ही ओपन हो जाएगा। अब नीचे देखोगे ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ से आपको ओपन कर लेना है। अब जैसे ही ओपन करोगे आपको यहाँ से फर्स्ट टाइम अलाउ कर देना है नोटिफिकेशन। उसके बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देख रहे हो सारा कुछ आपको बताया जा रहा है, एक्सप्लोर कर सकते हो म्यूचुअल फंड और यहाँ केवाईसी सारा कुछ आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। साइन अप वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। टैप जैसे ही करोगे आपके पास जो भी mobile number फोन में होगा तो वो आप लोग यहाँ से सिलेक्ट कर लोगे। मेरे फोन में, मेरे केस में सिंगल सिम है तो मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। अगर आपके पास कोई भी Referral code है वो आप लोग यहाँ से डाल सकते हो। मेरे पास कोई भी Referral code नहीं है, लेकिन आप लोगों के लिए Referral code मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में ही, तो उसको आप लोग अप्लाई कर देना, जिससे कि आप लोगों का पाँच सौ रुपये का बोनस मिल जाएगा। अब यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे देखोगे तो सबसे पहले यहाँ रिकमेंड किया जा रहा है आपको एसएमएस यहाँ अलाउ करना पड़ेगा, लोकेशन, कॉन्टैक्ट सारा यहाँ अलाउ करना पड़ेगा। अब यहाँ पे डिनाई कर सकते हो, लेकिन आपको यहाँ ग्रांट परमिशन वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब आपको वाइल यूजिंग the app वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। फर्स्ट आप लोग यहाँ से अलाउ करोगे। अब आपका यहाँ मैसेज के लिए आएगा, इसको अलाउ कर देना। इतना करोगे नेक्स्ट पेज आ जाएगा। अब आपके पास एक ओटीपी आएगा, थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना है, ओटीपी आपको यहाँ से वेरीफाई कर लेगा ये ऑटोमेटिक ही। अब नेक्स्ट पेज पे कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब आप लोग देख रहे हो फिर से हमारे पास ओटीपी आ चुका है, लेकिन अभी हम लोग इसको कट कर देंगे। अब आपको आपका यहाँ पूरा नाम डाल देना है, जो आधार पैन कार्ड पे है सेम नाम आप लोग यहाँ पे डालोगे, कोई भी मिस्टेक आपको नहीं करना है। अगर आपके पास यहाँ कोई Referral code है तो आप लोग यहाँ से डाल सकते हो, आपको Referral code डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप लोग यहाँ से डाल देना। अब यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करते हैं। जैसे ही टैप करेंगे कुछ इस तरीके से ये लोडिंग लेगा। अब जितना भी जीमेल होगा सारा आपका यहाँ पे शो कर देगा, तो आप लोग यहाँ से जीमेल अपना सिलेक्ट कर लेना। मैंने एक जीमेल यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे नेक्स्ट पेज आ जाएगा, कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे परमानेंट अकाउंट नंबर और यहाँ पे देखोगे सॉरी यहाँ पे आप लोग देख रहे हो परमानेंट अकाउंट नंबर कार्ड हो गया, नेम हो गया, father's name, date of birth, application signature, इतना कुछ आपको यहाँ पे डालना होगा। अब यहाँ से परमानेंट अकाउंट नंबर आपको फिल कर देना है। तो आपको यहाँ पे पैन नंबर डाल देना है, जो भी आपका पैन नंबर है वो यहाँ से फिल कर दोगे। मैं यहाँ से पैन नंबर यहाँ फिल करता हूँ और यहाँ से उसके बाद अब आपको नेक्स्ट कर देना है। तो मैंने पैन नंबर यहाँ पे डाल दिया है। पैन नंबर डालने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट करोगे और यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप कर दोगे। सबमिट करोगे नेक्स्ट पेज पे आ जाएगा, जहाँ से डिजी लॉकर आपका यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो पेपरलेस बताया जा रहा है, यानी कि आपका यहाँ पे सारा कुछ पेपरलेस होने वाला है। डिजी लॉकर के थ्रू आप लोग यहाँ से कर सकते हो। Digi locker KYC, please do digi locker KYC. अब यहाँ पे आपको I provide, यहाँ आप लोग पढ़ सकते हो, यहाँ से आपसे पैन कार्ड और आधार कार्ड डिजी लॉकर के थ्रू लिया जाएगा। अब यहाँ से आप लोग एक्सेप्ट कर दोगे, ये खुद से टिक रहेगा तो इसको टिक ही रहने देना। ऑथेंटिक आधार यहाँ आ जाएगा, इस पे टैप कर देना है। अब जैसे ही टैप करोगे नेक्स्ट पेज पे ये ले आएगा। अब आपको यहाँ अपना आधार नंबर डाल लेना है, जो भी आपका आधार नंबर है यहाँ से सबसे पहले आप लोग इसको फिल कर लोगे। तो यहाँ से मैं आधार नंबर को फिल करता हूँ। यहाँ से आधार नंबर फिल करोगे, उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उससे पहले अगर आप लोग आधार कार्ड यहाँ डाल रहे हो, आप लोग इसको रीचेक जरूर से कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। तो मैंने यहाँ से रीचेक कर लिया है। रीचेक करने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। अब जैसे ही टैप करोगे आपके पास उड़ाई के साथ आपके पास एक ओटीपी आएगा जो कि 10 मिनट के लिए वैलिड रहेगा। अब आपको ध्यान देना है किसी भी नंबर में हो वो नंबर आपके पास होना चाहिए, उस पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप लोग यहाँ से फिल कर दोगे। तो यहाँ से मैंने ओटीपी फिल किया। फिल करने के बाद यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना। अब जैसे ही टैप करोगे यहाँ से आप लोगों को सिक्योरिटी कोड मांगा जाएगा। यहाँ पे देख रहे हो सिक्योरिटी पिन मांगा जा रहा है, जो कि आप साइन अप करने के टाइम बनाए होगे डिजी लॉकर में। तो अगर आपको याद है वो आप लोग यहाँ से फिल कर सकते हो, अगर नहीं याद है तो आप लोग इसको फॉरगेट भी यहाँ से कर सकते हो। तो इस केस में मुझे क्या है फॉरगेट कर लेना है, क्योंकि मुझे याद नहीं है, तो आप लोग यहाँ से डेट ऑफ बर्थ के थ्रू इसको फॉरगेट कर पाओगे। तो यहाँ से डेट ऑफ बर्थ मैंने डाल दिया है। अब यहाँ से कंफर्म वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें आप लोग अब यहाँ से पिन सिलेक्ट कर सकते हो। तो आप लोग यहाँ से पिन को डाल लोगे और यहाँ से नेक्स्ट कर दोगे। अब डन जैसे ही करोगे एक नेक्स्ट पेज आ जाएगा। थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना है। अब यहाँ पे देखोगे आधार कार्ड, पैन कार्ड सारा कुछ आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। अब आप लोग इसको अलाउ कर दोगे। अलाउ करने के लिए आप लोग नीचे आ जाओगे और यहाँ से अलाउ वाले ऑप्शन पे टैप कर दोगे। अब जैसे ही टैप करोगे यहाँ पे देखोगे DigiLocker KYC please do डिजी लॉकर केवाईसी। अब यहाँ पे ऑथराइज किया जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे we have successfully requested the documents, यहाँ से आपका आ जाएगा। अब खुद से ये ऑटोमेटिक यहाँ से बैक कर लेगा। अब आपको यहाँ वेरीफाई करना है अपना बैंक अकाउंट। इसके लिए आप लोग फ़ोन पे, जी पे, पेटीएम, भीम अदर कोई भी कर सकते हो, या फिर आप लोग चाहो तो मैनुअली बैंक अकाउंट का डिटेल यहाँ से फिल कर सकते हो। तो यहाँ से चलो फ़ोन पे हम लोग कर ले रहे हैं और वेरीफाई यूपीआई वाले ऑप्शन पे टैप कर देते हैं। अब यहाँ से फ़ोन पे में ये आ जाएगा लेकर के। अब आप लोग इसको रिट्राई कर सकते हो अगर आपका यहाँ पे कोई भी इशू हो रहा है। अब यहाँ पे देख रहे हो जैसे रिट्राई किया यहाँ से पेमेंट के लिए आ गया, एक रुपया का पेमेंट आप लोग यहाँ से कर लोगे। अब यहाँ से मैं जल्दी से एम पिन डाल दे रहा हूँ और यहाँ से नेक्स्ट कर देते हैं। एक रुपया हमारा यहाँ से कट जाएगा और हमारा यहाँ यूपीआई वेरीफाई हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हमारा ये वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पे देखोगे बैंक वेरीफाई हो चुका है, जो कि आपका बैंक अकाउंट जिससे भी कटा वो आपका यहाँ आ जाएगा। अब यहाँ से कंटिन्यू कर देना है। अब आप लोग इसको कंफर्म कर सकते हो अगर आपको कोई दिक्कत लग रहा है, या फिर आप लोग इसको चेंज करना चाहते हो तो अभी भी यहाँ से चेंज कर सकते हो। अब यहाँ से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप लोग टैप करोगे एक नया पेज आ जाएगा। अब आप लोग देखोगे क्लिक ए सेल्फी का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखोगे सबसे पहले आपके पास नेटवर्क सही होना चाहिए। अब यहाँ पे आप लोग यहाँ कोई भी मास्क या फिर हैट कुछ भी यहाँ नहीं पहन सकते हो। Your selfie should match with your photo on Aadhaar और पैन। आपका फोटो यहाँ मैच करना चाहिए आधार कार्ड और पैन कार्ड से। तो अब हम लोग यहाँ से ओके कर दे रहे हैं और यहाँ से ओपन कैमरा वाले ऑप्शन पे आपको कर देना है टैप।
जैसे ही इस पे टैप करेंगे अब आपको इसको अलाउ कर देना है। अलाउ करोगे अब आपको इस जो यहाँ पे शेप बन रहा है इसी में आपको फिट करना है और यहाँ से इसको क्लिक कर लेना है। अब क्लिक करोगे आपका सेल्फी चेक किया जाएगा। सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ से टैप कर देना है।
तो जैसे ही आप लोग फोटो यहाँ पे वेरीफाई कर लोगे, अब आपको यहाँ एक सिग्नेचर करने बोला जाएगा। तो अब आप लोग यहाँ से सिग्नेचर अपना कर लेना। तो यहाँ से मैं सिग्नेचर कर ले रहा हूँ। उसके बाद अब आपको आगे का प्रोसेस कर लेना है। यहाँ से जैसे ही आप लोग सिग्नेचर कर लोगे, यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब जैसे ही टैप करोगे, यहाँ से प्रोसेड वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। अब जैसे ही टैप करोगे यहाँ से लोडिंग लेगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है, एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको फिल कर देना है। थोड़ा सा अब आप लोग यहाँ पे वेट करोगे, यहाँ पे देख रहे हो हमारे पास ओटीपी आ चुका है। ओटीपी हम लोग यहाँ से फिल करते हैं। फिल करने के बाद नेक्स्ट कर दोगे। अब यहाँ डिस्कवर करेगा आपका अकाउंट और कुछ इस तरीके से ये आ जाएगा। लिंक के प्रोवाइड कंसेंट वाले ऑप्शन पे आपको कर देना है टैप। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे यहाँ से सेंडिंग ओटीपी आएगा। अब आपको थोड़ा सा यहाँ और वेट करना है, एक ओटीपी आपके पास और आ जाएगा। अब जैसे ही टैप करोगे आपके पास एक ओटीपी फिर से आ जाएगा। इसको यहाँ से फिल करोगे और यहाँ से सबमिट कर दोगे। अब यहाँ से जैसे ही सबमिट करोगे यहाँ पे देख रहे हो you have approved consent request by Angel One agreement और आपको यहाँ पे सारा कुछ शो हो जाएगा।
अब आपको यहाँ पे एनुअल इनकम सिलेक्ट कर लेना है, जितना भी आपका एनुअल इनकम है वो आप लोग सिलेक्ट करोगे। अब ये सिलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आता है, तो आप लोग इसको चाहो तो मार्क अगर मार्जिन करना चाहते हो ट्रेडिंग फैसिलिटी में तो इसको आप लोग यहाँ से अनटिक कर सकते हो या फिर आप लोग इसको टिक करोगे, उसके बाद नेक्स्ट कर दोगे। तो आपको यहाँ पे इसको टिक ही रहने देना है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे यहाँ पे अदर का ऑप्शन सिलेक्ट कर लोगे, अगर गवर्नमेंट जॉब में हो वो सिलेक्ट करोगे, प्राइवेट हो प्राइवेट सिलेक्ट करोगे और यहाँ बिजनेस हो बिजनेस आप लोग सिलेक्ट कर लोगे। अब यहाँ पे जो ऑप्शन है यहाँ पे get updates and notification on WhatsApp इसको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे एक नया पेज आ जाएगा। अब आप लोग यहाँ पे फादर्स नेम यहाँ फिल कर लोगे। इसके बाद आप लोग मटेरियल स्टेटस डालोगे, अनमैरिड तो अनमैरिड यहाँ हम लोग सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ से प्रोसेड वाले ऑप्शन पे फिर से कर देना है टैप। अगर आप लोग यहाँ से नॉमिनी सेट करना चाहते हो तो ऐड नॉमिनी वाले ऑप्शन पे टैप करोगे, जिसको भी आप लोग यहाँ से नॉमिनी बनाना चाहते हो वो यहाँ से फिल कर दोगे। इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे नॉमिनी नेम डालना है, परमानेंट अकाउंट नंबर, ये जो परमानेंट अकाउंट नंबर होने वाला है वहां पे आपको पैन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालोगे, परसेंटेज डालोगे और सारा कुछ यहाँ पे डाल दोगे। जो आपका सिस्टर, ब्रदर, मदर, फादर्स कुछ भी आप लोग यहाँ पे फिल कर सकते हो। अभी मैं यहाँ से स्किप कर दे रहा हूँ, आप लोग इसको चाहो तो फुल कर लेना। अब यहाँ से preview your KYC application form वाला ऑप्शन आ जाएगा, कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको यहाँ proceed to e sign in वाले ऑप्शन पे टैप करना है। आपका यहाँ से अकाउंट कंप्लीट हो चुका।